अच्छा जी, हम इस क्वेश्चन के ऊपर थे, तो मेरे ख्याल से मैंने इस क्वेश्चन के अंदर गलती क्या की है, मैंने इसमें गलती ये की है कि मैंने यहाँ पर जो क्लॉकवाइज मोमेंट के लिए मास यूज किया है ना, वो ये मास ही गलत यूज किया है यार। आप लोग खुद भी तो थोड़ा देखें इसमें, मतलब कोई बंदा हाईलाइट क्यों नहीं कर रहा कि यहाँ हंड्रेड लेना चाहिए था मुझे, हंड्रेड है डिस्टेंस पे टेन पे ना, तो ये वाला मोमेंट आ जाएगा थाउजेंड। तो जब ये थाउजेंड आएगा तो इधर भी हम थाउजेंड रखेंगे, तो आगे का सोल्यूशन फिर सही करना पड़ेगा हमें। देखें बेटा आहिल, मैं अभी वापस लाया हूँ आपको इस सवाल पे। तो मैंने गलती क्या की थी, मैंने यहाँ पर ना मास जो लिया था ना रूलर का वो हंड्रेड ग्राम था और उसका डिस्टेंस टेन था, मैंने यहाँ गलती से फिफ्टी लिख दिया था। तो अब मैंने यहाँ हंड्रेड लिखा है तो ये थाउजेंड आ रहा है। तो यार जब ये थाउजेंड आ रहा है ना तो फिर तो हमें थोड़ी कैलकुलेशन दोबारा करेंगे तो अब सही आ जाएगा आंसर हमारा इंशाल्लाह। तो अब एंटी क्लॉकवाइज तो वही है ट्वेंटी, वो तो सही है, ट्वेंटी इंटू सिक्सटी है। तो अब ये हो क्या जाएगा कि एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट इसमें बारह सौ है और क्लॉकवाइज मोमेंट जो है वो थाउजेंड है, तो उसको सपोर्ट करने की जरूरत है फिफ्टी ग्राम के मास से। तो फिफ्टी ग्राम एक्स डिस्टेंस पे लगेगा, तो ये हो जाएगा हमारा two hundred is equal to fifty x और x is equal to four centimetre. तो हमें फोर्टी यानी लेफ्ट साइड पे लगाना है, राइट साइड पे लगाना है, तो फोर्टी प्लस फोर हो जाएगा फोर्टी फोर सेंटीमीटर। तो अगर आप फोर्टी फोर सेंटीमीटर मार्क पे एक लोड लगा दें कितना फिफ्टी ग्राम का, तो ये रूलर बैलेंस हो जाएगा। अब आप लोग देखिएगा कि ये क्लियर है या नहीं है। अब देखिएगा आप लोग जरा देखें बेटा, सारे देखें इसको, ये बात क्लियर हुई है नहीं हुई इसमें?
हाँ भाई देखे बेटा, क्लियर है वाली बात? आहिल बताएं बेटा, सही है, क्लियर है? जी शानजे, क्लियर है ये वाली बात? देखिए थोड़ा सा टेढ़ा है क्वेश्चन ये ना, मगर अगर थोड़ा सा तरीके से देखें तो ये हो गया है solve. Four centimetre means forty four centimetre. अच्छा ये तो ओ लेवल में भी आता है ये सवाल, इनफैक्ट ये बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन है। अब ये कह रहे हैं कि अगर किसी आर्म के थ्रू आपने इसको स्टेशनरी रखा हुआ है तो आपकी एफ कितनी होगी, ये मसल्स में रिक्वायर्ड होगी। तो देखिए इस फोर्स की वजह से एक क्लॉकवाइज घूमेगा, इस फोर्स की वजह से भी क्लॉकवाइज घूमेगा, और इस फोर्स की वजह से एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। तो क्लॉकवाइज को एंटी क्लॉक के बराबर रखना है। तो इसका डिस्टेंस कितना बन रहा है पिवट से, थर्टी टू है, तो ये हो जाएगा hundred into thirty two plus twenty का डिस्टेंस टेन बन रहा है, तो twenty into ten is equal to F into four. तो एफ का जो डिस्टेंस है ना पिवट से वो फोर है, तो आप निकालें एफ कितना आता है, निकालिए बेटा एफ कितना आ रहा है आपके पास, आप लोगों के पास
Sir eight fifty.
Eight fifty. तो इसको thirty two hundred plus two hundred और फिर फोर से डिवाइड किया होगा तो एट फिफ्टी आ गया। अच्छा जी, और क्वेश्चंस देखते हैं इसके, इक्विलिब्रियम के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं एक आध।
कुछ इसमें बड़े खतरनाक आते हैं इक्विलिब्रियम के क्वेश्चंस। अच्छा ये डेंसिटी के क्वेश्चंस हैं, डेंसिटी के या इस तरह के क्वेश्चंस हैं। अच्छा ये क्वेश्चन भी बड़ा अच्छा है, प्रेशर डेंसिटी के क्वेश्चंस हैं। अच्छा मैं क्या करूँगा अगली क्लास में ना प्रेशर को कंप्लीट करवा दूंगा आपको, मैनोमीटर वगैरह पढ़ा के, और फिर जो है ना डिफॉर्मेशन को हम लोग थोड़ा होल्ड कर लेंगे, और फिर हम क्वेश्चन ही क्वेश्चन करते रहेंगे, जितने जितने मैक्सिमम सवाल कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि डिफॉर्मेशन के बाद मैं आपको पार्टिकल पढ़ाऊंगा पहले, और फिर इलेक्ट्रिसिटी और फिर वेव्स। तो सिलेबस हमारा ये है इसके बाद ना, पार्टिकल, वेव्स और इलेक्ट्रिसिटी। तो पहले इलेक्ट्रिसिटी और पार्टिकल पढ़ेंगे हम लोग, पार्टिकल जल्दी पढ़ लेंगे, वो वैसे ही छोटा सा टॉपिक है, दो क्लास होगा, और इलेक्ट्रिसिटी भी ज्यादा बड़ा नहीं है, मगर उसके सवाल टफ आते हैं। वेव्स बहुत लंबा चैप्टर है, बहुत ही लंबा चैप्टर है वेव्स। अच्छा, a pipe open at one end floats in a liquid as shown. The cross-sectional area of the pipe is given. The weight of the pipe is also given. What is the density of the liquid? मतलब अजीब डेंसिटी ऑफ द लिक्विड इस मतलब इसकी पूछ रहा है, इस लिक्विड की डेंसिटी पूछ रहा है। हम्म, तो आपको वेट दिया हुआ है और एरिया दिया हुआ है, तो वेट और एरिया दिया हुआ है तो भाई देखें लिक्विड की जो डेंसिटी, लिक्विड की जो डेंसिटी, जो फॉर्मूला होता है ना वो होता है pressure is equal to rho g H. अब प्रेशर को आपने रिप्लेस किया weight upon area is equal to rho g H. अच्छा वेट की जगह वेट रखा, एरिया की जगह एरिया रखा, वेट रखा, डेंसिटी आपने फाइंड की, जी की जगह 9.81 रखा। अब हाइट की जगह क्या रखेंगे, हाइट की जगह 0.40 मत रख दिएगा, उतना रखिएगा जितना ये लिक्विड के अंदर डिप हुआ हुआ है, यानी 0.3। और डेंसिटी कैलकुलेट करें, फिर निकालें जरा डेंसिटी कितनी आती है। जी बेटा डेंसिटी कितनी आई आप लोगों के पास?
Sir nine ten.
Nine ten B आ रहा है। चलें जी, ये लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का, बस फिर ख़त्म करते हैं बात को। भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप के पास ये बुक्स की सॉफ्ट कॉपीज तो है ना मेरी, जो जिस बुक से मैं काम करवा रहा हूँ ये सॉफ्ट कॉपीज है आपके पास, तो आप इससे एमसीक्यूज करें और अपनी क्वेरीज निकाल के रखें तो बड़ा मज़ा आता है। जैसे अभी एक और ग्रुप चल रहा है तो उसमें वो क्या कर रहे हैं कि बस क्वेरीज भेज रहे हैं मुझे ना, तो क्वेरीज के ऊपर मैं डायरेक्ट बात कर रहा हूँ, मतलब ऐसे तो पता नहीं कितने हज़ारों एमसीक्यूज होंगे, मैं आपको सिलेक्टेड ही करवा सकता हूँ। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन को अगर हम देखें तो rectangle metal bar exerts a pressure of 1520 pascal, 15,200 pascal on the horizontal surface on which it rest. If the height of the metal bar is 80 centimeter, what is the density of the metal? तो यार ये तो बहुत सीधी सी बात हो गई कि प्रेशर बराबर होता है रो जी एच के। अच्छा, ये ओ लेवल के ऊपर ना बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि हम ओ लेवल में पढ़ते थे कि ये फार्मूला प्रेशर इन लिक्विड पे लगता है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सॉलिड पे भी लग सकता है। तो प्रेशर की जगह बेटा प्रेशर रखें जितना दिया हुआ है ना, फिफ्टीन टू डबल जीरो रखें, डेंसिटी को अननोन रखें, जी की जगह नाइन पॉइंट एट वन रखें, हाइट की जगह आपने एटी मत रखिएगा, एटी इंटू टेन की पावर माइनस टू रखें ताकि मीटर में चेंज हो जाए। और आंसर बताएं डेंसिटी का कितना बनता है। बेटा मैं आपकी कैलकुलेशंस का वेट करता हूँ, तो बी आंसर आ रहा है इसका आपके पास 1900। अच्छा जी, थर्ड क्वेश्चन है, a sample of gas has a mass of this one, मगर मास ये मत रखिएगा, ये होता है 4.8 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, तो हमें तो केजी में करना है, बल्कि केजी पर मीटर क्यूब, तो ये तो दूसरी बात ही हो गई, और वॉल्यूम इतना दिया हुआ है। तो अगर हम तीसरा क्वेश्चन सॉल्व करें तो density is equal to mass upon volume, तो मास हमें माइक्रोग्राम में दिया हुआ है। तो हमने क्या किया, four point eight into ten की पावर माइनस सिक्स किया, डेंसिटी is to mass, तो ये ग्राम में आ गया। अच्छा ग्राम में भी नहीं चाहिए, किलोग्राम में चाहिए। तो एक दफ़ा माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई किया और फिर ग्राम को किलोग्राम में चेंज करने के लिए मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर माइनस थ्री किया। माइनस सिक्स क्यों किया? ताकि माइक्रोग्राम ग्राम में चेंज हो जाए। और माइनस थ्री क्यों किया? ताकि हमारा जो है वो ग्राम किलोग्राम में चेंज हो जाए। अच्छा वॉल्यूम कितना दिया हुआ है बेटा? इसने वॉल्यूम दिया हुआ है one point two decimetre cube. अच्छा डेसी का मतलब होता है टेन की पावर माइनस वन, तो डेसीमीटर क्यूब का मतलब हो जाएगा one point two into ten की पावर माइनस थ्री, क्योंकि टेन की पावर माइनस वन होता है ना डेसी का मतलब, तो इस पर क्यूब लगा दिया तो ten is to power minus three बन जाएगा। इसको डिवाइड कर लें, आंसर आ जाएगा।
Sir C.
सी आ रहा है इसका आंसर। देखें आप लोगों के पास, सबके पास सी आ रहा है, मेरे ख्याल से सी नहीं आना चाहिए। नेगेटिव सिक्स है ना, हाँ सही है सही है सही है, आ सकता है आ सकता है, सही है, ओके। नेगेटिव सिक्स है ना, इसलिए मैं समझा पॉजिटिव है, वो थोड़ा छुप गया था। ठीक है, सी आ सकता है इसका आंसर। चलें बेटा आज यहीं तक रखते हैं बात अपनी।